South superstar Prabhas, Kriti Sanon, Saif Ali Khan और सनी सिंह स्टारर Adipurush सिनेमाघरों में रिलीज हो गई है। फिल्म को देखने के बाद कई दर्शक इसे मॉडर्न रामायण कह रहे हैं। वहीं फिल्म देख चुके कई दर्शक सोशल मीडिया के जरिए फिल्म के डायलॉग्स पर सवाल खड़े कर रहे हैं। यूजर्स का कहना है कि फिल्म में प्रभास की एक्टिंग तो बहुत अच्छी है, लेकिन वीएफएक्स और कई जगह पर डायलॉग काफी निराशाजनक है। फिल्म के कई डायलॉग्स पर यूजर्स ने नाराजगी भी जताई है। विवाद की आग थमते ना देख अब मेकर्स ने विवादित डायलॉग हटाने की बात कही है। सोशल मीडिया पर कई यूजर्स फिल्म के डायलॉग की खुलकर आलोचना कर रहे हैं। यूजर्स का कहना है, मॉडर्न रामायण दिखाने के चक्कर में फैक्ट्स के साथ भी मेकर्स ने काफी छेड़छाड़ किए हैं और फिल्म छपरी डायलॉग से भरी है। कई जगह ऐसा लगता है कि मेकर्स को शालीन भाषा का प्रयोग करना चाहिए था, लेकिन बाप और लंका लगा देंगे जैसे शब्द सुनकर नेटिजन्स काफी निराश हैं। हम आपको Adipurush के कुछ ऐसे ही छपरी डायलॉग से रूबरू करवाएंगे जिसने दर्शकों के बीच में हलचल पैदा कर दी है। फिल्म में एक सीन में इंद्रजीत बजरंगबली की पूंछ में आग लगाने के बाद कहते हैं, जली ना अब और जलेगी, बेचारा जिसकी जलती है वही जानता है। बजरंगबली इंद्रजीत से कहते हैं, कपड़ा तेरे बाप का, आग तेरे बाप की, तेल तेरे बाप का, जलेगी भी तेरे ही बाप की। रावण का एक राक्षस सैनिक बजरंगबली को अशोक वाटिका में बात करते देखने के बाद कहता है, तेरी बुआ का बागीचा है क्या जो हवा खाने आया है? बजरंगबली, जो हमारी बहनों को हाथ लगाएंगे उनकी लंका लगा देंगे। लक्ष्मण पर वार करने के बाद इंद्रजीत कहते हैं, मेरे एक सपोले ने तुम्हारे इस शेष नाग को लंबा कर दिया, अभी तो पूरा पिटारा भरा पड़ा है। विभीषण एक सीन में लंकेश से कहते हैं, भैया आप अपने काल के लिए कालीन बिछा रहे हैं। लंकेश राघव से कहते हैं, अयोध्या में तो वो रहता नहीं, रहता तो वो जंगल में है और जंगल का राजा शेर होता है, तो वो कहाँ का राजा है रे। Adipurush में प्रभास, कृति सनोन, सैफ अली खान के अलावा सनी सिंह, सोनल चौहान भी अहम भूमिका में हैं। ओम राउत के डायरेक्शन में बनी ये फिल्म 500 करोड़ रुपए के भारी भरकम बजट में बनाई गई है। फिल्म में प्रभास ने भगवान राम, कृति ने माता सीता और सैफ अली खान ने लंकेश का किरदार निभाया है।